कुछ हफ्तों से लोग ChatGPT के बारे में बात किए जा रहे हैं। कुछ लोगों को ChatGPT पसंद है, कुछ लोगों को ChatGPT बिल्कुल पसंद नहीं है। अगर आपने आज ही पहली बार ChatGPT का नाम सुना और अगर आपने पहले कभी ChatGPT नहीं यूज़ किया है तो इस वीडियो को अंत तक देखना, मैं आपको ChatGPT का महारथी, एक्सपर्ट बना के रखूंगा। नेटफ्लिक्स को 10 लाख सब्सक्राइबर्स पाने में लगे साढ़े तीन साल, ट्विटर को लगे दो साल, फेसबुक को लगे दस महीने, स्पॉटिफाई ने लिया पाँच महीना, Instagram ने लिया ढाई महीना, एंड ChatGPT को कितना दिन लगा? पाँच दिन from the date it was launched publicly. लाखों लोग ChatGPT को यूज़ कर रहे हैं and now that OpenAI has opened up ChatGPT to the public, to developers, और ज़्यादा लोग यूज़ करेंगे ChatGPT को। और अगर आपको ChatGPT का बेसिक्स नहीं आता तो आप पीछे रह जाओगे सबसे, which is not something that you want. हम इससे स्टोरीज, पोएम्स लिखवा सकते हैं, हम इसको यूज़ करके हमारा इंग्लिश इंप्रूव कर सकते हैं, हम इससे हमारा असाइनमेंट्स करवा सकते हैं, रेज्यूमेस और कवर लेटर्स लिखवा सकते हैं, जोक्स लिखवा सकते हैं, कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स को एक्सप्लेन करवा सकते हैं और बहुत कुछ। मुझे पता है वीडियो थोड़ा सा लंबा है, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कर लो। मैंने पूरे वीडियो को डिवाइड करके रखा है chapter by chapter. Let's start with the obvious question, how does ChatGPT work? ये तो पहला एआई टूल नहीं है मार्केट में, पहले भी बहुत सारे थे। So what makes ChatGPT so special? ChatGPT में जो जीपीटी है उसका फुल फॉर्म है generative pre trained transformer. Simple भाषा में इसका मतलब है कि ChatGPT एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो इंसान का भाषा समझता है और इंसान की भाषा में रिस्पॉन्ड कर सकता है। ChatGPT को बनाने और ट्रेन करने के लिए उसके डेवलपर्स ने इसको करोड़ों करोड़ों वेबसाइट्स, जर्नल्स, बुक्स के डेटा फीड किया है और वो सारा चीज़ इसके ब्रेन में है। सो हम लोग जो भी क्वेश्चन पूछेंगे उन सारी चीज़ों से रिलेटेड ChatGPT हम लोगों को इंसान की भाषा में समझा देगा कि हम लोग क्या पूछ रहे हैं। So how can you use ChatGPT in your everyday life? Let's see. So सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि कैसे ChatGPT में एक अकाउंट क्रिएट करना है। इसके लिए हम लोगों को जाना पड़ेगा पहले chat dot open A I dot com. यहाँ पे हमें साइन अप में क्लिक करना पड़ेगा एक नए अकाउंट के लिए। अब ये हमसे हमारा ईमेल आईडी मांग रहा है, हम लोगों को ईमेल आईडी यहाँ पे डाल देना है। ईमेल आईडी देने के बाद एक पासवर्ड मांगेगा, वो हम लोगों को दे देना है। फिर आपको एक वेरिफिकेशन ईमेल आएगा, आपको अपना ईमेल वेरीफाई करना है। फिर मैंने से ये मेरा नाम पूछा, मैंने डाल दिया Nilanjan Mustafi, click on continue. फिर यहाँ पे मुझको मोबाइल नंबर देना पड़ेगा वेरीफाई करने के लिए कि मैं एक स्पैम बॉट नहीं हूँ। मोबाइल नंबर देने के बाद आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। तो मेरा ऑलरेडी अकाउंट है, मैंने उसमें लॉगिन कर लिया है। अब कुछ चीज़ें जो आपको जाननी चाहिए। This is a free research preview. अभी के लिए आप इसको फ्री में एक्सेस कर सकते हैं और ये रिसर्च प्रीव्यू है क्योंकि उनका अभी मकसद है एक्सटर्नल फीडबैक लेना ताकि वो अपना सिस्टम को इम्प्रूव कर सके। और कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी, आप उनको पढ़ सकते हो। अब ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे जो चैट्स होते हैं वो शायद OpenAI के पीपल मॉनिटर करें, तो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन जैसे बैंकिंग डिटेल्स यहाँ पे एंटर मत करना। आप यहाँ पे क्लिक करके उनका डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन कर सकते हैं और यहाँ पे लिखा है कि this system is optimised for dialogue. जैसे आप बात करते हो लोगों के साथ कॉन्वर्सेशंस में, आपको वैसे ही बात करना है। यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा ऑन डन, तो ये लोड हो गया ChatGPT. स्क्रीन के लेफ्ट साइड में एक साइड बार है जहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं। आप जब बात करना शुरू करोगे ChatGPT के साथ, आपके सारे कॉन्वर्सेशंस यहाँ पे सेव्ड होते रहेंगे। बीच में इस एरिया में आप अपने क्वेश्चंस या फिर जो भी आपको टाइप करना है आप वो सब टाइप कर सकते हो। आप यहाँ पे पढ़ सकते हो कि ChatGPT के क्या-क्या कैपेबिलिटीज़ हैं। जैसे पहले कॉन्वर्सेशन में आप लोगों ने क्या बात किया, ChatGPT वो याद रखता है। अगर आपको कोई फॉलोअप क्वेश्चन है तो आप वो पूछ सकते हो। अगर कोई इनअप्रोप्रिएट आप क्वेश्चन पूछोगे या फिर रिक्वेस्ट करोगे तो वो ChatGPT डिक्लाइन कर देगा। Now ChatGPT परफेक्ट नहीं है, इसके कुछ लिमिटेशंस भी है। जैसे ChatGPT कभी-कभी इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन दे सकता है आपको। जो इन्फॉर्मेशन आपको मिलता है वो शायद कभी हार्मफुल हो या फिर कभी बायस्ड हो। और लास्टली ChatGPT का बहुत ही लिमिटेड नॉलेज है ऑफ द वर्ल्ड आफ्टर 2021। तो अगर आप इसको आज के खबर के बारे में पूछोगे तो ये बता नहीं पाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ChatGPT को OpenAI ने लास्ट कब अपडेट किया था। इस वाले ऑप्शन में आप क्लिक करने से देख सकते हो कि इस अपडेट में उन लोगों ने क्या-क्या चेंज किया है। अब आप जब शुरू करोगे ChatGPT यूज़ करना, लेफ्ट में ये वाला एरिया पूरा खाली होगा। आप ChatGPT को क्वेश्चंस पूछोगे और ChatGPT आपके उन क्वेश्चंस का आंसर दे देगा। सो राइट क्वेश्चंस पूछना बहुत ही ज़रूरी है। OpenAI ने यहाँ पे तीन एग्जाम्पल्स दिए हैं टू शो ChatGPT से आप क्या करवा सकते हो। But let's start with something simpler. हम लोग पूछेंगे what is 40 plus 20, and आप जैसे देख सकते हो इसने बोल दिया द सम इज 60। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा on regenerate response and ChatGPT मेरे को सेम ही आंसर दे रहा है but in a different way. अब ये तो मैथ प्रॉब्लम है, इसका आंसर फिक्स्ड है, it's always 60। So no matter मैं जितनी बार पूछूंगा इसको, ये हमेशा बोलेगा 60 आंसर है। तो यहाँ पे आप जैसे देख सकते हो यहाँ पे एक थम्स अप बटन है और एक थम्स डाउन बटन है। इन दोनों बटन में क्लिक करके आप फीडबैक दे सकते हो OpenAI को। ऑन द लेफ्ट हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं डिफरेंट रिस्पॉन्सेज जो ChatGPT ने दिया है। अगर मैं लेफ्ट में क्लिक करूँगा तो पहला वाला रिस्पॉन्स दिख जाएगा एंड सेकेंड रिस्पॉन्स मैं ऐसे देख सकता हूँ। अब ये जो चैट हम लोगों ने किया था, यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा है एडिशन ऑफ टू नंबर्स। मुझको ये नाम पसंद नहीं तो मैं चेंज करके रखूँगा 40 प्लस 20 और क्लिक कर दूंगा इस टिक वाले बटन में और ये नाम चेंज हो गया। अब मेरे को नया एक चैट शुरू करना है तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, उसके लिए मैं न्यू चैट में क्लिक करूँगा और एक नया चैट शुरू हो जाएगा। मुझको ये लाइट मोड उतना पसंद नहीं आ रहा है, let's try the dark mode. तो मैं क्लिक करूँगा ऑन डार्क मोड यहाँ पे एंड आप जैसे देख सकते हो पूरा स्क्रीन अभी डार्क मोड में चला गया। लेफ्ट में आपको अपडेट्स एंड एफएक्यू मिलेगा, आप इसमें क्लिक करोगे तो ये, ये आपको ChatGPT का हेल्थ एंड सपोर्ट पेज में लेके चला जाएगा। सो अभी क्वेश्चन है कि हम ChatGPT से क्या-क्या चीज़ कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि ChatGPT मुझको एक मूवी का समरी बोले, तो मैं टाइप करूँगा ये।
और आप जैसे देख सकते हो ChatGPT ने काफ़ी अच्छी तरह से इस मूवी को समराइज कर दिया मेरे लिए। अब मेरे को जानना है कि द शॉशैंक रिडेम्पशन मूवी ने कौन कौन से अवार्ड्स जीते हैं, तो मैं पूछूंगा which awards did this movie win. And आप जैसे देख सकते हो कि ChatGPT पूरा लिस्ट किए जा रहा है कौन कौन से अवार्ड्स इस मूवी ने जीते हैं। अब मैं चाहता हूँ कि ये मेरे लिए तीन शॉर्ट स्टोरीज लिखे एंड मैं चाहता हूँ कि ये कुछ लाइफ लेसन्स भी लिखते उन स्टोरीज से। तो ChatGPT ने कुछ ही सेकंड्स में तीन छोटे छोटे स्टोरीज लिख दिए along with a lesson from the story. Screen में जो टेक्स्ट है ये थोड़ा सा बड़ा लग रहा है मेरे को, तो let me just make it a little smaller. हाँ, मच बेटर। अब मैं चाहता हूँ कि ChatGPT कुछ ह्यूमर ऐड कर दे इन स्टोरीज के एंड में। अब आप जैसे देख सकते हो ChatGPT ने स्टोरी के एंड में एक फ़नी डायलॉग थोड़ा सा ऐड करने की कोशिश किया। अब ये थे कुछ स्टोरीज जिनके बारे में हम लोगों ने पहले सुना था। अब मैं चाहता हूँ कि ChatGPT मेरे लिए एक नया, एक ओरिजिनल स्टोरी लिख दे। अभी आप जैसे देख सकते हो ये अब ब्लिंक कर रहा है, इसका मतलब है ChatGPT सोच रहा है कि क्या बोलूँ नेक्स्ट। अब आप जैसे देख सकते हो यहाँ पे ChatGPT टाइप करने के लिए काफ़ी टाइम ले रहा है। इसका कारण है कि ChatGPT आपको जो स्टोरी अभी दिखा रहा है वो ये अभी for the first time create कर रहा है। प्लस ChatGPT के सर्वर्स अभी बिजी है शायद। Now let me ask ChatGPT if ChatGPT wrote these answers itself. And आप जैसे देख सकते हो ChatGPT ने कंफर्म कर दिया कि उसने खुद ही इन स्टोरीज को लिखा है। नाइस। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पे जो क्लियर कॉन्वर्सेशन वाला बटन है इसमें गलती से भी क्लिक मत करना। मैंने इस वीडियो रिकॉर्डिंग करने के टाइम पे गलती से दबा दिया था एंड जितने सारे मेरे कॉन्वर्सेशन से सब डिलीट हो गए। अगर आपको स्पेसिफिक कोई कॉन्वर्सेशन डिलीट करना है तो यहाँ पे जो क्रॉस बटन है इसको क्लिक करके डिलीट कीजिएगा उसको। Now let's do something romantic. Let's have ChatGPT write a poem for me. तो उसके लिए मैं ChatGPT को बोलूँगा कि कल मेरा एनिवर्सरी है, मेरे लिए तीन पोएम्स लिख देने के लिए each poem should be of eight lines. And आप जैसे देख सकते हैं ChatGPT ने काफ़ी सुंदर तरीके से मेरे को तीन पोएम्स लिख के दे दिए। अब मैं चाहता हूँ कि ChatGPT मेरे लिए एक हिंदी में पोएम लिख दे। एंड आप जैसे देख सकते हो यहाँ पे ChatGPT काफ़ी टाइम ले रहा है लिखने में। This is because ChatGPT एक कम्प्लीटली न्यू पोएम लिख रहा है हिंदी में। तुम्हारे बिना दिल बेकरार है, तुम्हें देखने से ही नज़र चार है, आंखों में तेरी सूरत होती है बार बार, दिल में तेरी चाहत है सदा हमेशा तैयार है। ये पढ़ने में उतना अच्छा नहीं था बट कोई बात नहीं, this was a pretty good try and आप इसको मॉडिफाई कर सकते हो एज you wish. आप ChatGPT से कुछ आइडियाज़ भी जनरेट करवा सकते हैं। जैसे अगर आपको अपने मम्मी पापा का बर्थडे सेलिब्रेट करना है और आपको कुछ आइडियाज़ चाहिए तो आप ChatGPT को बोल सकते हैं give me ten creative ideas to celebrate my mom's birthday.
यहाँ पे काफ़ी सारे आइडियाज़ हैं, लेकिन मुझको आइडियाज़ उतने पसंद नहीं आए। तो let's see कि ChatGPT कुछ दूसरा सजेस्ट कर सकता है कि नहीं। अगर मैं आ, थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दूँ अपने मम्मी के बारे में, तो मैं टाइप करूँगा give me ten creative ideas to celebrate my mom's birthday who lives in India and is fifty years old. अब आप जैसे देख सकते हो ChatGPT आंसर्स को ज़्यादा कस्टमाइज कर रहा है इंडियन कॉन्टेक्स्ट में, जैसे sari shopping spree, then historic landmark का जैसे ये लोग बोल रहे हैं, कुकिंग uh, क्लास, कोई इंडियन शेफ़ uh, के कुकिंग क्लास में uh, उनको साइन अप करवा सकते हैं, a night of Indian music and dance, या फिर a weekend get away to a beautiful destination in India. आप ChatGPT को क्वेश्चंस पूछेंगे और ChatGPT उन क्वेश्चंस का आंसर देगा। सो, सही सवाल, सही क्वेश्चन पूछना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पे सवाल पूछने के टाइम पे आप जितना स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन दोगे उतना ही करेक्ट आंसर आपको मिलेगा ChatGPT से। आप ChatGPT को अपना इंग्लिश भी इंप्रूव करने को बोल सकते हो। यहाँ पे मेरे पास एक पैराग्राफ है जिसमें काफ़ी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हैं, आप जैसे देख सकते हो। तो मैं ChatGPT को बोल रहा हूँ check the following text for grammatical errors, and आप जैसे देख सकते हो इसने एक के बाद एक सारी गलतियाँ सुधार दी। एंड सिंस मैंने कुछ सजेशंस मांगे थे for ways I can improve that text, इसने कुछ एक्सप्लेनेशंस दे दिए कि क्यों ये गलती है और कैसे इसको सुधारना है। बहुत ही अच्छा है। बाय the way मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि आप बहुत ही पर्सनल चीज़ें यहाँ पे मत टाइप करना, because जो चैट्स यहाँ पे हैं वो शायद फ्यूचर में रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए यूज़ किया जाए। अगर आप स्टूडेंट हो या रिसर्चर हो तो ये अगला वाला यूज़ आपका लाइफ पूरा ईजी कर देगा। एंड इस यूज़ के कारण बहुत सारे कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ ने ChatGPT को बैन कर दिया है ऑलरेडी। आप ChatGPT से अपना होमवर्क या असाइनमेंट भी करवा सकते हो। इस वेबसाइट में मेरे को ये वाला प्रॉम्प्ट मिला है, मैं इस प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लूँगा और मैं उस प्रॉम्प्ट को यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा विद सम एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन कि I am a twenty year old, तो ट्वेंटी ईयर ओल्ड जिस भाषा को समझेगा उसको यूज़ करो एंड हज़ार शब्दों को यूज़ करना अपने आंसर में। एंड आप जैसे देख सकते हो ChatGPT ने एक आंसर जनरेट कर दिया है जो मैं मॉडिफाई करके अपने असाइनमेंट को कंप्लीट कर सकता हूँ। This is exactly why many colleges and universities across the world have banned ChatGPT. अब आपने शायद नोटिस किया होगा मैंने यहाँ पे लिखा है write like a twenty year old using a language twenty year old human would use. Normally क्या होता है कि ChatGPT का लैंग्वेज के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है, लेकिन अगर आप चाहते हो कि वो लैंग्वेज लेस रोबोटिक लगे तो आप ऐसा कुछ प्रॉम्प्ट डाल सकते हो। बाय the way मैं ChatGPT और AI के बारे में बहुत सारे वीडियोस बनाऊंगा in the coming days, so make sure आप सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल वीडियोस वाला ऑप्शन में चूज़ कर लेना ताकि सारे वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।
Let's say आप एक जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, सो आप ChatGPT को बोल सकते हो एक रेज्यूमे या फिर कवर लेटर बना देने के लिए आपके लिए। एंड डिपेंडिंग ऑन आप क्या पूछते हो ChatGPT को, आप इधर एक टेम्पलेट पा सकते हो या फिर आप एक फुल ऑन रेज्यूमे या कवर लेटर भी पा सकते हो। सो ये रहा मेरा प्रॉम्प्ट। इसमें मैंने कुछ इन्फॉर्मेशन दे दिया है, जैसे मैं एमबीए फाइनेंस का ग्रेजुएट हूँ एंड उससे पहले मैंने बैचलर्स किया था इकोनॉमिक्स ऑनर्स में फ्रॉम दिल्ली यूनिवर्सिटी और मैं अप्लाई करा हूँ ई एन वाई के लिए। सो आप जैसे देख सकते हो ये मेरे लिए एक कवर लेटर लिख रहा है based on the information that I provided. अगर आपके पास एक जॉब डिस्क्रिप्शन है तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हो कवर लेटर के लिए। तो आपको लिखना पड़ेगा generate a professional cover letter of 300 words या X number of words for me, here is a job description. And उसके बाद मैं एक सैम्पल जॉब डिस्क्रिप्शन मैं इस वेबसाइट से uh, ले रहा हूँ जिसमें रिक्वायरमेंट्स और वो सब है। मैं इसको पूरा कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं पेस्ट कर दूँगा ChatGPT के यहाँ पे एंड मैं एंटर कर दूँगा। And as you can see ChatGPT ने एक कवर लेटर लिख दिया है based on the job description that I provided. अब मैं चाहता हूँ कि ChatGPT मुझको एक रेज्यूमे बना दे, तो मैं उसके लिए टाइप करूँगा ये। And as you can see ChatGPT एक सुंदर सा रेज्यूमे भी बना के मुझको दे दे रहा है। ये जो रेज्यूमे बनाया है इसने, ये डिसेंट है लेकिन परफेक्ट नहीं है। इसको आपको मॉडिफाई करना पड़ेगा to make it more appealing to the recruiter. अगर आप सोच रहे हो कि ChatGPT से एक रेज्यूमे जनरेट करेंगे तो मेक श्योर कि आप appropriate details such as your education and skills ठीक से एंटर कर रहे हो। अगर आप रेज्यूमे या कवर लेटर बनाओगे ChatGPT से तो मैं तीन वेबसाइट्स का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ पे जाके देख सकते हो कि बेस्ट क्वालिटी का रेज्यूमे और कवर लेटर कैसे बनाना है विद ChatGPT. अब मेरे कंटेंट क्रिएटर भाइयों और बहनों, ChatGPT आपकी भी बहुत मदद कर सकता है बिकॉज आप इससे रिसर्च करवा सकते हो या फिर स्क्रिप्ट लिखवा सकते हो अपने पोस्ट्स वीडियोस के लिए। अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो या बनना चाहते हो तो आप ChatGPT को बोल सकते हो टॉपिक्स देने के लिए फॉर ब्लॉग्स, वीडियोस एटसेट्रा। तो मैं टाइप करूँगा provide 10 blog topics और titles for articles about freelancing. And आप जैसे देख सकते हो ChatGPT ने काफ़ी सारे टॉपिक्स मुझको दे दिए। अब मुझको ये पहला वाला टॉपिक काफ़ी पसंद आया तो मुझको इसके ऊपर वीडियो बनाना है। तो मैं चाहता हूँ कि ChatGPT मुझको कुछ कैची टाइटल्स दे दे इस वीडियो के लिए। मुझे ये पहला वाला टाइटल काफ़ी पसंद आया तो मैं चाहता हूँ कि ChatGPT मुझको एक आउटलाइन बना के दे दे मेरे पोस्ट के लिए, मेरे ब्लॉग आर्टिकल के लिए। अब आप जैसे देख सकते हो ChatGPT ने एक आउटलाइन बना के मुझको दे दिया जिसमें उसने introduction, advantages, disadvantages, is freelancing right for you and conclusion headings लिख के दे दिए हैं एंड कुछ पॉइंट्स भी दे दिए, सब पॉइंट्स जो मैं इलेबोरेट कर सकता हूँ। Now let's say ये आर्टिकल मुझको खुद नहीं लिखना है and I want ChatGPT to write it for me. And आप देख सकते हो मैंने लिखा है use language that a 17 और 18 year old teenager would use. इसका कारण है कि I want the language to be number one friendly and I want the language to be easy to understand.
एंड आप जैसे देख सकते हो ChatGPT काफ़ी सिंपल सेंटेंसेस यूज़ कर रहा है। जैसे freelancing is a type of work where you don't work for a company और boss, but you work for yourself. You can work from home और any other place and so and so. As you can see, it is answering exactly what I asked it to answer. अब आप जैसे देख सकते हो यहाँ पे ChatGPT आके रुक गया, सेंटेंस कंप्लीट नहीं हुआ लेकिन रुक गया। कभी-कभी ऐसा होता है कि ChatGPT का जो रिस्पॉन्स है वो काफ़ी लंबा है एंड वो बीच में अटक जाता है। तो आपको क्या करना है, फिर आपको सिर्फ टाइप करना है continue and ChatGPT continue करेगा। जैसे but before you quit your day job it's important to make a plan. So ये सेंटेंस करेक्ट है पूरा। जस्ट लाइक ब्लॉग पोस्ट का आर्टिकल, आप ChatGPT से यूट्यूब वीडियो या फिर Instagram वीडियो का स्क्रिप्ट भी लिखवा सकते हो। अगर आप चाहते हो कि ChatGPT आपके यूट्यूब या Instagram वीडियो के लिए एक स्क्रिप्ट जनरेट कर दे तो आप वो भी कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे उसको बोल रहा हूँ कि 2008 फाइनेंशियल क्राइसिस एक्सप्लेन करने के लिए using a language that a 10 year old, 10 साल का बच्चा समझेगा, उस कॉन्सेप्ट को एज सिंपल एज पॉसिबल वो सिंप्लीफाई करने के लिए मैं बोल रहा हूँ। तो देखते हैं क्या रिस्पॉन्स देता है ये। एंड जो रिस्पॉन्स है, this is much better than what I expected. ChatGPT is not only writing the script, it is also giving me directions on what kind of B-roll I should use for my video, which is absolutely amazing. Now, अगर आपको ऐसे directions पसंद नहीं है, अगर आप सिंपल दो तीन पैराग्राफ चाहते हो जिसमें ChatGPT कोई कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन कर देगा, तो आप ऐसा भी बोल सकते हो, एक्सप्लेन the, उसके बाद topic to me using language a 10-year-old would understand, simplify concepts as much as possible. And आप जैसे देख सकते हो इसका रिस्पॉन्स काफ़ी काफ़ी सिंपल हो गया। जैसे once upon a time there was a big problem with money, people were buying houses and other things they could not afford, banks were giving out loans to people who could not pay. They thought they could make lots of money by doing this, but it wasn't safe and it caused a lot of trouble. And ये पूरा आंसर करने के बाद ChatGPT ने एक कंक्लूडिंग पैराग्राफ भी दिया। So in the end we learned that it is important to be careful with our money. We should not borrow more than we can afford to pay back, which is a very important life lesson. And we should not invest our money in things that are too risky. अगर आपके पास एक वेबसाइट है या फिर अगर आप सोच रहे हो एक वेबसाइट बनाने के बारे में, तो आप ChatGPT से प्राइवेसी पॉलिसी का पेज, कॉपीराइट का पेज या फिर लीगल वाला जो पेज है वो लिखवा सकते हो। इसके लिए आपको सिर्फ बोलना है कि मुझको एक प्राइवेसी पॉलिसी या फिर लीगल पेज चाहिए एंड ChatGPT आपके लिए उस पेज का टेक्स्ट जनरेट करना शुरू कर देगा। अब मेरे वेबसाइट के लिए मुझको एक प्राइवेसी पॉलिसी चाहिए। मैं इंडिया से बेस्ड हूँ, लेकिन मेरा जो वेबसाइट है वहाँ पे लोग विदेश से भी देखते हैं, including people in the EU. तो मेरे को GDPR से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देना पड़ेगा मेरे प्राइवेसी पॉलिसी में, which I can easily do with ChatGPT.
अब ChatGPT ने जो भी जनरेट किया है आप इसको कॉपी करके मॉडिफाई कर लीजिए एज पर योर रिक्वायरमेंट्स। आप इसको कुछ समराइज़ करने के लिए भी बोल सकते हो। ये लीगल डॉक्यूमेंट की तरह कुछ कॉम्प्लेक्स चीज़ हो सकता है या फिर एक न्यूज़ वेबसाइट की तरह कुछ सिंपल चीज़ हो सकता है। आपको सिर्फ टाइप करना है समराइज़ या फिर summarise in X number of words या फिर summarise in X number of bullet points, and फिर आपको जो चीज़ का समरी चाहिए आपको वो चीज़ यहाँ पे टाइप कर देनी है। तो मेरे को कंपनीज एक्ट 2013 का chapter 5 acceptance of deposits by companies का समरी चाहिए। इसको मैं ऐसे कॉपी कर लूँगा एंड कॉपी करके मैं इसको पेस्ट कर दूंगा और आप जैसे देख सकते हो ये मेरे को पूरा अच्छे से समराइज भी करके दे रहा है। Chapter 5 of the Companies Act outlines और rules and regulations for acceptance of deposits by companies, and आप चाहे तो इसको पढ़ सकते हो। इट्स एक्चुअली क्वाइट फैंटास्टिक कि मैंने दिया and within like 5-6 seconds इसे मेरे को पूरा समराइज करके दे दिया। अब अगर आपको दूसरा कुछ समराइज करना है जैसे एक न्यूज़ आर्टिकल, तो आप उस न्यूज़ आर्टिकल के वेबसाइट को कॉपी कर लीजिए ऐसे एंड यहाँ पे आप टाइप कर दीजिए समराइज एंड then उस वेबसाइट का लिंक पेस्ट कर दीजिए यहाँ पे एंड ChatGPT आपको उसका भी समरी दे देगा। ये पैराग्राफ समरी मेरे को अच्छा नहीं लग रहा, मेरे को बुलेट पॉइंट्स में ये समरी चाहिए, तो मैं ChatGPT को बोलूँगा summarise using maximum of 5 bullet points and आप जैसे देख सकते हो ChatGPT काफ़ी अच्छी तरह से मुझको बुलेट पॉइंट्स में इसको समराइज करके दे रहा है। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आए तो आप ChatGPT को बोल सकते हो explain it to me like I am 5 years old and ChatGPT आपको बहुत ईजी तरीके से समझा देगा। जैसे आप देख सकते हो when we use our phones और tablets to watch videos और play games we need to connect to the internet. 5G is a, 5G is a faster and better way to connect to the internet and companies want to make money from it. एक लैंग्वेज में इसने बोला जो बच्चे समझ सकते हैं। अगर आपका दिन अच्छा नहीं जा रहा है और अगर आपको फनी कुछ चीज़ सुनना है तो आप ChatGPT से जोक्स भी बुलवा सकते हो। Why did the tomato turn red? Because it saw the salad dressing. <laughs> अगर आप चाहते हो और एक जोक बोले ChatGPT तो आप टाइप कर सकते हो tell me another one and ChatGPT और एक जोक आपको बोल देगा। And why don't the scientists trust atoms? Because they make everything up. <laughs> Chemistry joke. Now instead of a joke, अगर आप चाहते हो कि ChatGPT आपका लिसनर या फिर थेरेपिस्ट बने तो आप इसको ये भी बोल सकते हो I went through a breakup today या फिर I got my results today and I am sad. मैंने इसको बोला कि I went through a breakup today and I am feeling sad and ChatGPT ने मेरे को जो बोला that is breakups can be difficult and it's normal to feel sad and upset right now. It's exactly what a therapist would say. And ChatGPT ने मेरे को कुछ चीज़ें बोली that I can do to take care of myself, allow myself to feel my emotions, take care of myself physically, reach out to friends and family, practice self-care and so on. Amazing, right? अब इसने मेरे को बोला कि I should practice self-care and I should watch a movie perhaps. तो मैं इसको पूछूंगा कि suggest a few feel-good movies that I can watch today. And as you can see, ChatGPT मेरे को कुछ सजेशंस भी दे रहा है जो मैं देख सकता हूँ ताकि मुझको uh, पहले से थोड़ा बेटर लगे। आप ChatGPT के साथ बात कर सकते हो जैसे आप एक दोस्त या थेरेपिस्ट के साथ बात करोगे।
बट थोड़ा सा केयरफुल रहना about what you share with ChatGPT, since ये एक रिलीज प्रीव्यू है and somebody may go through the conversation later on. अब ये रिकॉर्डिंग करते करते मुझको तो भूख लग चुका है, तो मैं ChatGPT को पूछूंगा कि मैं क्या बना सकता हूँ फॉर लंच। मुझको पनीर खाने का काफ़ी मन कर रहा है, so let me ask ChatGPT what I can cook with paneer. तो मैं ChatGPT को बोलूँगा, I am hungry and want to cook something with paneer today, can you suggest 10 Indian dishes that I can cook in under 2 hours. And आप जैसे देख सकते हो ChatGPT ने मेरे को 10 ऐसे चीज़ों का नाम बोल दिया along with a brief description of what goes into making that food. This is absolutely brilliant. लेकिन मेरे को भूख बहुत लग रहा है and I want something that will take the least amount of time. बहुत जल्दी जल्दी जो ख़त्म हो जाएगा कुक करना, I want that. So मैं वही बोल रहा हूँ, I am very hungry, which of these items would take the least amount of time. And आप जैसे देख सकते हो इसने पूरा समराइज करके दे दिया कि कौन कौन सा डिश सबसे जल्दी मैं कुक कर पाऊँगा। अब कुछ भी कुक करने के लिए तो इंग्रेडिएंट्स चाहिए, तो मैं ChatGPT को पूछूंगा फॉर ईच आइटम मेरे को क्या क्या चीज़ चाहिए होगा। एंड आप जैसे देख सकते हो ChatGPT ने मेरे को इंग्रेडिएंट्स का एक लिस्ट दे दिया फॉर दीज 3 आइटम्स। अब मेरे को पनीर भुर्जी पसंद नहीं, तो मैं चाहता हूँ पनीर कैप्सिकम करी और पालक पनीर का रेसिपी जानना, तो मैं ChatGPT को वही बोलूँगा, tell me the recipe for item 2 and item 3। And ये कॉन्टेक्चुअली समझ भी जाएगा कि मैं पालक, अ, पनीर कैप्सिकम करी और पालक पनीर के बारे में बोल रहा हूँ। एंड आप जैसे देख सकते हैं इसने मेरे को आइटम नंबर 2 और आइटम नंबर 3 का रेसिपी बहुत अच्छे से लिख के दे दिया। ऑलराइट, इस कॉन्वर्सेशन को मैं अभी थैंक यू बोल के ख़त्म कर देता हूँ। ChatGPT आपको कोडिंग करने में भी मदद कर सकता है। So let's start with the default prompt जो है, how do I make an H T T P request in JavaScript. तो जैसे आप देख सकते हैं सबसे पहले ये मेरे को एक con-, थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट दिया, फिर एक कोड स्निपेट दिया जो मैं यहाँ से ईजिली कॉपी कर सकता हूँ, और थोड़ा सा कोड स्निपेट है यहाँ पे which also I can copy very easily. And उसके बाद इसने मेरे को थोड़ा सा और कॉन्टेक्स्ट दिया। अब मेरे केस में मेरे पास काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जिसमें मेरा नाम गलत है। सो, मैं चाहता हूँ कि ChatGPT मेरे लिए एक पाइथन स्क्रिप्ट लिख दे जो हर फोल्डर में हर फाइल में, अ, जाएगा एंड स्पेलिंग चेक करेगा एंड करेक्ट कर देगा। And as you can see इसने एक स्क्रिप्ट लिख दिया। अब मुझको बताना है कि इस स्क्रिप्ट के साथ क्या करना है। So let me ask ChatGPT the same thing. And इसने मेरे को पूरा इंस्ट्रक्शन दे दिया कि मेरे को क्या करना पड़ेगा। अब इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करने के टाइम पे if I come across any problem I can easily ask ChatGPT the same thing. Of course ये तो सिर्फ टिप ऑफ द आइसबर्ग था, आप कितना ज़्यादा कर सकते हो with ChatGPT. So main question है कि ChatGPT क्या आपका जॉब आपसे छीन लेगा? Not really, at least not in the foreseeable future, because ये परफेक्ट नहीं है। But you know what you should be scared of, दूसरा वाला बंदा जिसको ChatGPT या फिर ऐसे टूल्स यूज़ करना आता है, बिकॉज आप ChatGPT के बिना जो काम करोगे 24 घंटे में, वो बंदा कर देगा वो काम 6-7 घंटे में। सो इसको जाके अभी ट्राई करो, play around with it, practice asking questions, because सही सवाल पूछेंगे तो सही जवाब मिलेगा। And subscribe to this channel for more content related to ChatGPT. This is Nilanjan signing off. I will see you in the next video. Bye.